आप लोगों को मेरा फेवरेट भजन सुनाती हूँ। जब तक ये स्पॉटलाइट होगा और यूट्यूब लाइव होगा तब तक शुरू करती हूँ। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। मन मानस मधुकरमर्पय निज पद पङ्कज मकरन्दे। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। यद्यपि समाधिषु विधिरपि पश्यति न तव नखाग्रमरीचिम्। इदमिच्छामि निशम्य तवाच्युत तदपि कृपाद्भुतवीचिम्। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। मन मानस मधुकरमर्पय निज पद पङ्कजमकरन्दे। कृष्णदेव भवन्तं वंदे। भक्तिरुदञ्चति यद्यपि माधव न त्वयि मम तिलमात्री। भक्तिरुदञ्चति यद्यपि माधव न त्वयि मम तिलमात्री। परमेश्वरता तदपि तवाधिक दुर्घटघटनविधात्री। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। अयमविलोताद्य अयमविलोतायद्य सना अम अयमविलोत याद्य सनातन कलिताद्भुत रसभारम्। निवसतु नित्यम् इहामृतनिन्दनी विन्दन मधुरिमासारम्। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। मन मानस मधुकरमर्पय निज पद पङ्कजमकरन्दे। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे, कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे, कृष्णदेव भवन्तं वंदे, हरिदेव भवन्तं वंदे। ये भजन बड़ा सुंदर भजन है और इसका अर्थ है कि हे कृष्ण, हे भगवान कृष्ण, हम आपकी वंदना करते हैं अपने मन रूपी मधुकर, अपने मन रूपी भंवरे को हे भगवान हम आपके चरण कमलों में अर्पित करते हैं। हमारा मन रूपी भंवरा आपके चरण कमलों में लगा रहे। चरण भगवान के कमल हैं और हम भंवरे, ठीक है। तो आप, तो मेरा मन रूपी भंवरा केवल आपके चरणों, चरण कमलों में लगे रहे, बस उसका मकरंद पान करता रहे, ऐसा भक्त कहता है। और फिर कहते हैं, हालांकि यद्यपि समाधिषु विधिरपि पश्यति नवतवा नवतव न तव नखाग्र मरीचिम, की यद्यपि ब्रह्मा जी भी बहुत समाधि में ध्यान में जाते हैं, फिर भी वो आपके चरणों के नखाग्र को भी दर्शन नहीं कर पाते कितनी बार तो। <laughs> लेकिन मेरी ऐसी इच्छा है कि मैं बस आपके चरणों में बस वो भंवरा बन करके आपके चरण कमल में लगा रहूं। इदमिच्छामि निशम्य तवाच्युत, हे अच्युत मुझे क्षमा कर देना, ऐसी मैंने इच्छा कर दी है। जब भी ब्रह्मा जी को कठिन है मैं जानता हूँ, लेकिन मैंने ऐसी इच्छा कर दी है। ऐसी इच्छा इसलिए करी है क्योंकि हे भगवान मैं जानता हूँ आप बड़े कृपालु हो, आपकी अद्भुत कृपा के बारे में मैंने बहुत सुना है, इसलिए मुझे अपने चरणों, चरण कमलों का भौरा बना लो। मेरा मन रूपी कमल बस, मेरा मन रूपी भौरा बस आपके चरण कमले में रहे। भक्तिरुदंचति यद्यपि माधव न त्वयि मम तिल मात्री। हे माधव, आपके चरणों में मेरी जरा भी तिल मात्र की भी भक्ति नहीं है, आती ही नहीं मुझे, मैं क्या करूं। लेकिन परमेश्वर तदपि तवाधिक दुर्घट घटना विधात्र। लेकिन हे परमेश्वर, हे माधव, आपकी परमेश्वरता तो बहुत ज्यादा उसके गुणगान होते हैं। आप ऐसी कोई भी अद्भुत घटना आप करवा सकते हैं। मुझे तिल मात्र भी भक्ति नहीं है, लेकिन मुझे आपकी परमेश्वरता पर विश्वास है कि मुझ जैसे को भी, मुझ जैसे को भी आप भक्ति चखने देंगे और हे माधव मुझे भी मधुकर बनने का मौका देंगे। मैं आपके चरण कमलों में लगा रहा हूं मधुकर बन करके। मधुकर यानी भंवरा।
अयम विलोत याद्य सनातन कलिताद्भुत रस भारम। हे सनातन, आपके चरण कमल में वो तो रस से भरे हैं। निवसतु नित्यम इहामृत निंदिनी विंदन मधुरी मम भारम। हे माधव, हे सनातन, आप सनातन हो ना, मुझे भी ऐसे आशीर्वाद दे दो कि मैं सनातन सनातन आपके चरणों में, ये जो आपके चरण कमल है जिनमें प्रेम का रस भरा हुआ है, भक्ति का रस भरा हुआ है, मैं सनातन, मैं भी नित्य आपके चरण कमलों में रहूं और उस रस का पान करता रहूं। मुझमें कुछ भी गुण नहीं है, लेकिन गुण के तो खान आप हो ना, आप परमेश्वर हो, आप भगवान हो, आप सनातन हो, आप कुछ भी कर सकते हो, चमत्कार कर सकते हो, तो मुझ जैसे पर चमत्कार करो। ब्रह्मा जी को नहीं दिखाई देता होगा, नहीं दिखाई देता होगा। <laughs> हमारी तो इच्छा है आप हमें दिखा दो, आप हमें अपने चरणों के भंवरे बना दो। ऐसी ये प्रार्थना थी। चलिए अब इस प्रार्थना के साथ हम लोग चैतन्य महाप्रभु और जगदानंद पंडित, इनके बीच में क्या हुआ है उसको हम पढ़ते हैं। प्रश्नों का उत्तर बाद में देती हूँ क्लास के बाद, ठीक है? कोशिश करके पंद्रह मिनट पहले क्लास एंड करूंगी आज, क्योंकि उसके बाद ललिता सहस्त्रनाम है। हम लोग अंत्यलीला और अंत्यलीला में भी भाग दो, भाग दो का बारहवां अध्याय ये हम लोग श्रवण कर रहे हैं। कल हम लोगों ने haridas thakur का महाप्रयाण का श्रवण किया था। आज हम लोग चैतन्य महाप्रभु के और प्रेम भरी लीलाएं, उनके और एक भक्त हैं जगदानंद पंडित, उनके साथ उनका जो प्रेम व्यवहार है आज हम उसका श्रवण करेंगे। भगवान अपने भक्तों के साथ कैसे प्रेम से रहते हैं, बार बार ऐसे सुनने से ना भगवान अपने जैसे लगते हैं, नहीं तो भगवान ऐसे कहीं दूर के लगते हैं <laughs> है ना। भगवान के चार हाथ हो, आठ हाथ हो, दस हाथ हो, वो आए थे किसी दानव को मार करके चले गए, ठीक है, वो सब किया किया, लेकिन वो बड़े दूर के लगते हैं। भगवान हमारे जैसे आए, हमारे जैसे लोगों से बात की, हमारे ऐसे मुंह फुलाए भगवान भी और भगवान के भक्त भी, ये सब सुनने में अच्छा लगता है। तो चैतन्य महाप्रभु की लीलाएं बिल्कुल ऐसी ही हैं, श्री कृष्ण radharani की भी लीलाएं, गोपियों की भी लीलाएं, लीलाएं बिल्कुल ऐसी ही हैं, इसलिए ऐसे भगवान से प्रेम हो जाता है। चलिए अध्याय बारह, श्री चैतन्य महाप्रभु एवं जगदानंद पंडित का प्रेम व्यवहार। श्रूयताम श्रूयताम नित्यम गीयताम गीयताम मुदा चिंतयताम चिंतयताम भक्ता चैतन्य चरितामृतम। हे भक्तों, श्री चैतन्य महाप्रभु का दिव्य जीवन तथा उनके गुण अत्यंत सुखपूर्वक नित्य ही सुने सुने गाएं तथा ध्यान किए जाएं। जय जय श्री चैतन्य जय दयामय, जय जय नित्यानंद कृपा सिंधु जय।
श्री दयामय, श्री सर्व दयामय श्री चैतन्य महाप्रभु की जय हो। कृपा के सागर नित्यानंद प्रभु की जय हो। जय अद्वैत चंद्र जय करुणा सागर, जय गौर भक्त गण कृपा पूर्णांतर। कृपा के सागर Advaita acharya की जय हो। श्री चैतन्य महाप्रभु के सारे भक्तों की जय हो, जिनके हृदय सदैव कृपा से पूरित रहते हैं। अतः पर अतः पर महाप्रभुर्भीषण अंतर, कृष्णेर वियोग दशा स्फुरे निरंतर। श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु का मन सदैव खिन्न रहता था, क्योंकि उनमें निरंतर कृष्ण विरह का भाव प्रकट हो रहा था। हा हा कृष्ण प्राण नाथ व्रजेंद्र नंदन, कहाँ आय कहाँ पांग मुरली वदन। महाप्रभु विरह में रहते, अंत में ना बहुत ज्यादा विरह में उनमें हो गया था भगवान के लिए। ये लीलाएं इसलिए पढ़नी चाहिए क्योंकि भक्तों के मन में ना भगवान के प्रति ऐसी भावनाएं उठती हैं, और जब वो संसार में रहते हैं अपने आजू बाजू के लोगों को जिनको प्यार क्या है भगवान के लिए पता नहीं, उनके लिए बड़ी कठिनाई हो जाती है अपने इस तड़प को किससे बताएं। लेकिन जब हम चैतन्य महाप्रभु को देखते हैं और उनकी तड़प को देखते हैं तो फिर लगता है अच्छा हाँ, जो हमारे अंदर तड़प हो रही है भगवान को मिलने के लिए, ये ये नॉर्मल है। क्योंकि लोग आप, मैंने एक, एक बार ऐसे ही हुआ था, आ, हमारे योगानंद जी के आश्रम में एक इंडिया फेस्टिवल होता था। तो इंडिया फेस्टिवल के पहले यहाँ अमेरिकन है ना बहुत, तो अमेरिकन लोगों को इंडिया फेस्टिवल में हम लोग हमारी इंडियन डिशेज ऐसे कुछ बनाते थे। मतलब योगानंद जी का बर्थडे आने वाला होगा उसी समय पे होता था, तो उसमें समोसा बनाना होता था, तो अमेरिकन को सिखाते थे समोसा कैसे बनाना है। तो जितने लोग आने वाले कम से कम समझो एक हज़ार डेढ़ हज़ार समोसे तले जाते थे। तो जो समोसा बनाने की वॉलंटियर सर्विस थी, तो सब बैठे थे कर रहे थे, तो उसमें भजन शुरू हुआ और एक लेडी थी, योगानंद जी से गुरु थे, गुरु है ना तो प्रेम आ जाता है गुरुओं के प्रति, संतों के प्रति। तो वो समोसे बनाते बनाते रोने लगी। अब मैं तो देख रही हूँ, मुझे पता है क्यों रो रही है, और हम में से दो चार इंडियंस जो थे हम जान रहे हैं कि क्यों रो रही है। लेकिन उसी में एक दूसरी इंडियन आई थी, वो बिहारी थी, वो उसको पता ही नहीं है क्या है, पहली बार आई थी वो।
तो जाने मतलब उसने देखा रो रही है, उसको देखे दूसरी भी रो रही है, और दोनों प्रेम से बातें किए जा रहे हैं, समोसे बनाए जा रहे हैं, प्यार से रो रो के रो रो के गुरुदेव के बारे में बातें हो रही है। जब वो खत्म हो गया समोसा, जब वो फेस्टिवल खत्म हो गया, तो उस लेडी ने पूछा दूसरी जो जिस फ्रेंड ने लाया था कि मुझे सब समझ में आ रही कि वो रो क्यों रही थी। तो ये औरत कह रही है अरे उसको भगवान से गुरुजन से प्रेम है इसलिए वो प्रेम में रो रही थी। ऐसे क्यों रोते हैं कोई प्रेम में? भगवान के लिए रोया जाता है क्या? भगवान का तो प्रार्थना होता है। मैं सुन रही हूँ, अभी क्या समझाऊं? मैंने कहा आप क्यों आई हैं यहाँ पर? मैंने ऐसे पूछा, मैंने कहा आप आई मेडिटेशन करने के लिए क्यों आई यहाँ पर? बोले ऐसे ही मुझे मेरी फ्रेंड ने बोला आने के लिए तो मैं आ गई। मेरे ना कुछ बच्चे की प्रॉब्लम चल रही है तो मेरा माइंड ठीक नहीं रहता, तो मेरी फ्रेंड ने बोला आजा मेडिटेशन कर तुझे अच्छा लगेगा, तो मैं तो वही करने के लिए आई। लेकिन यहाँ देख रही हूँ ये लोग रो रहे हैं, तो मतलब रो रहे हैं मतलब कुछ इच्छा नहीं पूरी होगी इसलिए रो रहे होंगे। मैं चुप बैठ गई। मैंने कहा तुम्हें प्यार ही नहीं समझा तो मैं क्या समझाऊं अभी, यहाँ यहाँ से कहाँ से शुरू करूं मैं? कोई बच्चे के लिए रोता है, कोई धन के लिए रोता है, कोई बॉयफ्रेंड के लिए रोता है, कोई पति के लिए रोता है, कोई पति है तो रोता है, कोई पति नहीं है तो रोता है, कोई पत्नी है तो परेशान है, कोई पत्नी नहीं है तो परेशान है, <laughs> कोई धन है तो परेशान है, कोई धन नहीं है तो परेशान है, किसी को खाने को मिल रहा है तो परेशान है, किसी को खाने को नहीं मिल रहा तो परेशान है। संसार का यही यही दशा है। मैंने कहा नहीं समझोगे आप। मैं भी वहां से निकल गई। प्रेम बड़ी विचित्र चीज है, और भगवान के लिए प्रेम वो तो एकदम ही विचित्र है, क्योंकि भगवान तो दिखते नहीं ना जल्दी, और जिसको दिखते हैं, अच्छा जिसको भावना में दिख रहे हैं उसको भावना में दिख रहे हैं भाई, उसको अनुभव हो रहा है। अब दूसरे को तो नहीं दिख रहे क्योंकि उसकी तो भावना ही नहीं है। अब दूसरा सोचेगा पागल है, क्या पागल ऐसा रो रहा है, भगवान के लिए कौन रोता है, तुम अपने मन को हटा लो यहाँ वहां। रामकृष्ण परमहंस भगवान में ही खोए रहते थे ना, रात दिन काली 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 करते रहते थे। तो जब वो थोड़े बड़े हुए, वो पागलों जैसी उनकी दशा हो गई थी, कुछ भी करते थे काली माँ, कोई कुछ बोल दे, किसी ने बोल दिया अरे तीन दिन तुम सूर्य की तरफ देखो तुम्हें काली माँ दिखाई दे जाएगी, वो तीन दिन ऐसे जाकर के देख रहे हैं सूर्य की तरफ, पागल की तरफ, फिर चक्कर खा के गिर गए तीसरे दिन, और माँ नहीं आई काली, पागल की तरह रो रहे यहाँ वहां भाग रहे। उम्र हो गई थी अठारह उन्नीस जो भी यंग एज होगी, तो बंगाल में तो यंग एज में शादी हो रही थी उस समय पे। तो लोगों ने माता को उनके एडवाइस दिया, टिपिकल संसारी लोग का एक ही एडवाइस होता है, अच्छा यंग लड़का है, इसका दिमाग घूम रहा है यहाँ, शादी करा दो एकदम ठीक हो जाएगा, शादी करा दो, है ना। फिर भी दिमाग अगर घूम रहा है, अरे बच्चे पैदा करो हो जाएगा ठीक, <laughs> बेड़ियां बांधो सब ठीक हो जाएगा मामला। अब बच्चे पैदा हो गए, अभी झक मारो रहो, <laughs> हमने ऐसी झक मारा तुम भी ऐसी झक मारो, झक मारते मारते हम सब चले जाएंगे एक दिन।
लेकिन उसमें अगर किसी को प्रेम हो जाए भगवान से, हाय हाय, फिर उसकी तो जीवन बस कठिन है बहुत। तो ऐसा व्यक्ति, ऐसे जो भक्त लोग होते हैं जब संसार में जीते हैं बड़ी कठिनाई होती है, लेकिन जब हम चैतन्य महाप्रभु की लीलाएं पढ़ते हैं, सुनते हैं और समझ में आता है कि अगर हमें रोना आ रहा है तो ये नॉर्मल है, चैतन्य महाप्रभु आए थे, बता करके गए हैं कि ये नॉर्मल है। भगवान के लिए कभी कभी घंटों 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 रोना आता है, दो दो तीन तीन घंटे रो सकते हो, बड़ी बात नहीं है। और रोना चाहिए, प्रेम को बढ़ने देना चाहिए। रोने से भगवान के प्रति प्रेम बढ़ता है और ये प्रेम का व्यवहार है। यहाँ पर जड़ समाधि नहीं है, यहाँ पर भाव समाधि लगती है। जितने घंटे रोते हैं उतनी देर केवल भगवान की याद, तो कुछ उसमें बुराई नहीं है। भगवान चैतन्य महाप्रभु तो खैर विरह को अनुभव कर रहे थे, और विरह भी किस लेवल की, radharani साक्षात है। तो यहाँ कह रहे हैं क्रंदन करते थे। कैसा क्रंदन? हा हा कृष्ण प्राणनाथ व्रजेंद्र नंदन, कहाँ कहाँ या कहाँ आई, कहाँ पाई, मैं कहाँ जाऊं, मैं तुम्हें कहाँ पाऊं, हे व्रजेंद्र नंदन, हे मुरली वदन, हे मुरली मनोहर, मैं तुम्हें कहाँ जाऊं, हे मुरली रख करके बज, मुरली तो बजाओ। ये भक्त की बातें हैं और भक्त को ऐसा करना चाहिए। संसार को दिखा करके मत करना, संसार तुम्हारी भक्ति को डाउन करेगा। भगवान को दिखा करके जरूर कर सकते हैं। रात्रे दिने दशा स्वस्ति नाही माने, कष्टे रात्रि गोड़ाय स्वरूप रामानंद साने। महाप्रभु की दिन रात ऐसी ही दशा थी। मन की शांति न पाने के कारण वे स्वरूप दामोदर तथा रामानंद राय के साथ बहुत कठिनाई से रात बिताते थे। प्रेम की छटपटाहट है ये, और विरह में बहुत आनंद है। समाधि में भी वो आनंद नहीं है जो विरह आनंद में है, सच कहती हूँ। जब तक विरह है ना, मिलने की छटपटाहट, <laughs> उसका आनंद अलग है, और मिल लिए तो मिल लिए। प्रेम के अलग अलग स्वरूप है। मैंने कई बार ऐसे देखा है लोगों, भक्तों को, कि जब तक शहरों में रहेंगे, अरे हमें vrindavan जाना है, vrindavan जाना है, vrindavan जाना है, vrindavan जाना है। और कई लोगों को मैंने देखा सब कुछ छोड़ छाड़ के वृंदा, vrindavan चले गए, vrindavan वास भी मिल गया। तो हमें लगता था कितने लकी हैं ये लोग, vrindavan वास मिल गया इनको, हम तो अपने संसार में फंसे हैं, साल में जब मौका मिलता है तब जाते हैं। लेकिन हम साल भर जो छटपटाहट में रहते हैं और रात दिन वही vrindavan वही vrindavan, सोते हैं तो vrindavan, उठते हैं तो vrindavan, बात करें तो vrindavan, लीलाएं हैं तो vrindavan, हम तो बदनाम हो चुके हैं, हमारे <laughs> हमको तो लोग कहते हैं आप तो इस समय पे रहते ही नहीं हो, आप तो साढ़े पांच हजार साल पहले ही रहते हो, आपकी सारी स्टोरीज तो वहां की ही होती है, क्या करें भाई। <laughs> तो हम रात दिन मेहनत करते हैं कि हम vrindavan को भूले ना, क्योंकि vrindavan हमसे, भौम vrindavan हमसे दूर है ना। और जो vrindavan वाले रहते हैं वो बोलते हैं हम आपके ऐसे कब बन जाएंगे, आप लोग को तो इतने दूर रह करके भी आपके मन से कोई vrindavan जाता नहीं, आप हमेशा vrindavan की बातें करते हो, vrindavan के चिंतन करते हो, हम लोग यहाँ रह करके भूल जा रहे हैं। हमारी ये दशा है कि हम यहाँ रहते हैं, हम नहीं जाते साधु संतों को मिलने, आप तो आते हो तड़प तड़प के मिलने के लिए। तो ये भाई विरह आनंद है, ये प्रेम का आनंद है। जैसे जैसे टिकट बुक करते हैं ना, अब जाएंगे vrindavan, हाँ <laughs> विरह आनंद। और जब मिलते हैं भगवान को, संतों को, संत भगवान को देख करके, दर्शन करके जब रिटर्न आते हैं ना, तो और दुख होता है कि अब दोबारा दर्शन कब होगा। बहुत दुख होता है, सच में होता है। लेकिन वो एक, एक, एक एक्साइटमेंट है, फिर आएंगे, फिर मिलेंगे। विरह आनंद, ये प्रेम का आनंद है। शायद रोज रोज मिलने से वो प्रेम खत्म हो जाए, इसलिए भगवान विरह देते रहो। मुझे तो विरह आनंद में बहुत आनंद है। <laughs> कभी आपको ना भूलूं, चाहे आप जैसे भी रखो। जब जब चैतन्य महाप्रभु कहते हैं ना, आश्लीष वह पदरताम भादरताम पिनष्टु माम अदर्शनान मर्म हताम करो तू वा। मुझे लगता है भगवान आपने सही बात कही, बिल्कुल सही बात कही। आप गले लगाओ या धक्के मार के निकाल दो, या दर्शन ही मत दो, दर्शन ही नहीं दे करके हमें एकदम निर्ममता से हमारी हत्या कर दो, कोई तकलीफ नहीं भगवान, आप स्वतंत्र हैं। लेकिन हम भी आपको बता दे रहे हैं, मत प्राणनाथ स एव ना परा, आप ही हमारे प्राणनाथ हैं और कोई है ही नहीं, हम किसी और को देख ही नहीं सकते, आप ही है। जित देखू तित श्याममयी। तो विरहानंद कोई एक बूंद भी चख ले ना, उसको पता है विरहानंद क्या होता है। विरह में भी बड़ा आनंद है, और विरह में प्रेम विभू हो जाता है, मतलब फैल जाता है आपका प्रेम। मिलने में तो वो प्रेम ही जिसको आप प्रेम कर रहे हो सामने है ना, <laughs> लेकिन जब विरह में होते हैं ना, तो वो प्रेम फैलता है। भगवान द्वारका में भी है, लेकिन radharani को भूल नहीं पा रहे, कभी नहीं भूल पा रहे हैं। नींद में भी उनके मुंह से राधा राधा निकलता है, सांसों में जिसके राधा है।
रुक्मिणी जी परेशान हो गई एक बार। रुक्मिणी जी को लगता था मुझसे प्रेम करते सबसे ज्यादा, और सत्यभामा जी को तो लगता था ये क्या है, वो तो लक्ष्मी है ना साक्षात ऐश्वर्य, ये क्या है, कौन है ये राधा गांव वाली, <laughs> कौन से कौन से व्रज के कौन से गांव की है ये, जब देखो तब वहां व्रज की बात करते रहते हैं, ये सारा ऐश्वर्य तो हम दिला रहे हैं इनको, ऐसा। लेकिन जब विरह वाला प्रेम होता है उसमें प्रेम विभू हो जाता है। radharani के भंवर गीत पढ़ो, युगल गीत पढ़ो, वेणु गीत पढ़ो, गोपियों का जो भाव है हर जगह उनको श्री कृष्ण श्री कृष्ण श्री कृष्ण दिखाई दे रहे प्रेम में। तो कभी कोई प्रश्न कर सकता है, भगवान तो भगवान है, महाप्रभु तो भगवान है, उन्हें क्यों ऐसा हो रहा है? लेकिन नहीं, ये विरह आनंद क्या है, प्रेम में रोना क्या है, भगवान के प्रेम में रोना नॉर्मल है। ये मेरे साथ, मैं मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये एक्सपीरियंस से मैं जा चुकी हूँ। मैं करीब उन्नीस बीस की होंगी शायद, तो मेरे पिताजी के गुरुदेव परमहंस निखिलेश्वरानंद जी, उनका प्रोग्राम था उज्जैन में। अब मैं तो आपसे कह रही हूँ, हम तो तांत्रिक बैकग्राउंड से, तो मेरे गुरु मतलब उनके गुरुदेव जो हैं वो भी ना तांत्रिक है, तो तंत्र का शिविर लगा हुआ है, सब लोग बैठे हैं शिविर में। और उज्जैन में हम गए तो उज्जैन तो तांत्रिकों की नगरी ही है वहां पर। लेकिन वो पूजा जब वो शिविर चल रहा था तो मेरा मन नहीं लग रहा था शिविर में। मैं उठी वहां से, यंग थी तो अभी कितना देर वो लेक्चर सुनो, और फिर वो उनके सब चल रहे थे, मेरा मन नहीं, तो मैं वहां से हटी। निकल करके मैं गई और जाते जाते एक रामचंद्र जी का मंदिर था, रामचंद्र जी के मंदिर में बैठी। हालांकि मुझे रामचंद्र से कोई इतना लगाव नहीं था, लेकिन पता नहीं क्या हो गया उस दिन, वो रामचंद्र जी को देख करके रोना आने लगा। अब मंदिर में बैठ के मुझे शर्म आ रही है क्योंकि भगवान के लिए रोना होता है ये हमको पता ही नहीं है सच में, और हम रोएंगे और लोग क्या सोचेंगे। और ये रामचंद्र जी को तो इनसे तो मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं ललिता के लिए रोऊं, मैं काली के लिए रोऊं, समझ में आती है बात, मैं अपने गुरु के लिए रोऊं, समझ में आती है। ये रामचंद्र जी से मुझे कोई लेना देना नहीं है, <laughs> इनसे तो मुझे बड़ी चिढ़ है क्योंकि इन्होंने अपनी पत्नी को छोड़ दिया था। <laughs> अब वो खड़े हैं वहां पर, वो तीनों जन, हनुमान जी खड़े हैं, और मुझे देख देख के रोना आ रहा है, समझ ही नहीं आ रहा रोना क्यों आ रहा है। अब मैं रोना आ रहा है, मैं सोच रही हूँ कि उठ के यहाँ से चली जाऊं, नहीं उठ भी नहीं पा रही हूँ, ऐसे मुंडी रख करके नीचे हाँ हाँ बू बू करके रोए जा रही हूँ पागल की तरह। अंदर में प्रेम आ रहा है लेकिन समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है। बड़ी शर्म भी आ रही है, कोई देख लेगा तो। मुझे नहीं पता, शायद एक घंटा दो घंटा कितना समय निकल गया मंदिर में, मुझे नहीं पता।
लेकिन मैं वहां से उठ नहीं पा रही थी। पहली दो बार, दो ये रोना मुझे कभी जिंदगी का भूलता नहीं। पहली बार जब रोना एक्सपीरियंस किया, प्रेम में रोना, <laughs> भगवान के प्रेम में रोना, तो बहुत देर हो गया, तो शायद मेरे पिताजी लोगों को याद आया कहाँ चली गई है, तो पप्पा ने किसी को भेजा, जाओ, जाओ भाई ले आओ, कहाँ चली गई वो। तो ढूंढते ढूंढते एक शिष्य आए, पप्पा के जो थे गुरु, गॉड ब्रदर, गुरु भाई आए, अरे मंदिर में देखे आए, बोले चलो चलो तुमको पापा ढूंढ रहे हैं। मैंने कहा हाँ चलो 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 चलो। देखिए मेरी आंखें लाल लाल सूझ रही, वो देख चुके थे मैं रो रही थी, वो काफी देर देख चुके थे, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ बोला नहीं। आंखें एकदम सूजी सूजी लाल लाल, क्या हो गया तुमको? कुछ नहीं कुछ नहीं अंकल, सब ठीक ठाक है, चलो चलो चलो। गए। रात में जब हम कमरे में बैठे, अब तो मेरा मजाक लोगों ने बना दिया। पिताजी को मेरे बोल रहे हैं वो गुरु भाई, तुम्हारी बेटी वहां पर बैठ करके रो रही थी, वू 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 वू, पता नहीं किस बात के लिए रो रही थी, हमने देखा इसको रोते हुए, और मुझे इतनी शर्म आ रही है, मैं मतलब मुझे नहीं अच्छा लग रहा है भाई, <laughs> मुझे नहीं पता मैं क्यों रो रही हूँ। पिताजी मेरे समझ गए, बोले कोई नहीं, भगवान के लिए रो रही थी ना, कोई बात नहीं। एक तो ये रोना हुआ था। फिर एक बार हमारे घर में ना S R F, self realisation fellowship, Yogoda की मैगजीन्स आती थी, तो उनकी हर महीने की एक पब्लिकेशन है जो आती थी। तो ए ट्वेल्थ ग्रेड में थी मैं, और एक कोई चैप्टर खोला जिसमें भगवान के लिए योगानंद जी ने बात की है, और इतना प्रेम भरा वो आर्टिकल था, और घर में कोई नहीं था उस समय। वो आर्टिकल ने ऐसा कुछ खलबली मचाया कि भगवान आप कहाँ हो, भगवान आप कहाँ हो, भगवान आप कहाँ हो, आपके बिना जिया नहीं जाएगा। वो रोना तो तीन घंटे <laughs> खुल करके, क्योंकि कमरे में कोई नहीं था, आराम से हम रो सकते हैं। वो रोना। आप में से कुछ यंगस्टर्स मुझे कई बार कांटेक्ट करते हैं और अपने दिल की खलबली बचा, बताते हैं मुझे, मैं समझती हूँ। फिर आप बोलते हैं अरे घर में नहीं कोई समझ रहा। <laughs> तो ये नॉर्मल है बच्चों लोग, as a mother I am telling it is normal. भगवान के लिए रोना आता है, भगवान के लिए जब कभी रोना आए रो, और रोने के क्षण में ही भगवान छूते हैं। जितना आप भगवान से प्रेम करोगे धीरे धीरे दिल आपका निर्मल हो जाएगा। भगवान आपके हर तड़प को जानते हैं, ये रोना ही भगवान से मिलाता है। ठीक है, तो चैतन्य महाप्रभु की क्या दशा है, रो रहे हैं बस, रोना ही, ठीक, रोना ही आपका शस्त्र है भगवान को पाने के लिए। चलिए, रात्र दिन एई दशा स्वस्ति नाही माने, कष्टे रात्रि गोड़ाय स्वरूप रामानंद साने। दिन रात उनकी दशा ऐसी ही थी, मन की शांति न पाने के कारण वे स्वरूप दामोदर तथा रामानंद राय के साथ बहुत कठिनाई से रात बिताते थे।
तभी सारे भक्त अपने घरों में से श्री चैतन्य महाप्रभु का दर्शन करने बंगाल से यात्रा पर निकले। हर साल की जैसे फिर से यात्रा के लिए लोग आ रहे हैं और उस यात्रा में हमेशा की तरह शिवानंद सेन, टूर ऑपरेटर, Advaita acharya इत्यादि सारे भक्त नवद्वीप में एकत्र एकत्र हुए। फिर वहीं पर कुलीन ग्राम बंगाल में, कुलीन ग्राम और खंड ग्राम खंडगांव के निवासी भी नवद्वीप में एकत्रित हुए। और चूंकि नित्यानंद प्रभु बंगाल में प्रचार कर रहे थे, इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने उन्हें आदेश दे रखा था कि वे जगन्नाथपुरी न आए। किंतु उस वर्ष वे महाप्रभु के दर्शन हेतु टोली के साथ चले गए। Srivasa Thakur भी अपने तीन भाइयों तथा पत, अपनी पत्नी मालिनी के साथ थे। इस प्रकार आचार्य रत्न भी अपनी पत्नी के साथ थे। तो ये सारे भक्तों का नाम आपने कई बार सुना है, आचार्य रत्न, Srivasa Thakur, उनकी पत्नी, ये सब यात्रा के लिए हर साल आते थे, बंगाल जाते थे। आठ महीने बंगाल, चार महीने भगवान के साथ पुरी में। तो ये इनका जीवन शैली था। शिवानंद सेन की पत्नी भी अपने तीन पुत्रों के साथ आई थी। राघव पंडित अपने सुप्रसिद्ध भोजन उनकी बहन भिजवाती थी दमयंती, तो भोजन के थैले लेकर के आ जाते थे। वासुदेव दत्त, मुरारी गुप्त, विद्यानिधि विद्यानिधि और अनेक भक्त श्री चैतन्य महाप्रभु के दर्शनार्थ गए। कुल मिलाकर के 200-300 लोग महाप्रभु के दर्शन के लिए जगन्नाथपुरी आए आते थे। इस साल भी उतने लोग आए। सब सब भक्त सर्वप्रथम शची माता से मिले और उनसे अनुमति ली। तब परम सुखपूर्वक वे भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करते हुए जगन्नाथपुरी के लिए रवाना हुए। शिवानंद सेन ने विभिन्न स्थानों पर पथ कर चुकता किया। हर जगह टोल देना पड़ता था, सब जगह टोल वगैरह दिया और उन्होंने सारे भक्तों का पालन पोषण करते हुए परम सुख पूर्वक उन सबका मार्गदर्शन किया। शिवानंद सेन हर एक की देखभाल करते और हर भक्त को ठहरने का स्थान स्थान देते थे। वे उड़ीसा जाने वाले सारे मार्गों को जानते थे। एक दिन जब कर संग्रह करने वाले इस टोली का छानबीन कर रहा था तो सारे भक्तों को निकाल दिया गया, किंतु कर अदा करने के लिए शिवानंद सेन पीछे रह गए। यह टोली एक गांव पहुंची और एक पेड़ के नीचे प्रतीक्षा करने लगी, क्योंकि शिवानंद सेन के अतिरिक्त अन्य कोई उनके रहने के लिए स्थान की व्यवस्था नहीं कर सकता था। इस बीच नित्यानंद प्रभु को काफी भूख लग गई, जिससे वे व्याकुल हो उठे। क्योंकि उन्हें अभी तक रहने के लिए उपयुक्त स्थान नहीं मिल पाया था, अतः वे शिवानंद सेन को पर क्रोधित हो गए।
उन्होंने शिकायत की, नित्यानंद प्रभु ने शिकायत की, क्योंकि शिवानंद सेन पीछे रह गए थे, एक टोली आगे आ गई थी, तो नित्यानंद प्रभु के रहने का इंतजाम नहीं हुआ था, भोजन नहीं मिला था, तो थोड़ा भूख, भूख लगी और वो क्रोधित हो गए और क्रोध में कह रहे हैं, शिवानंद सेन ने मेरे रहने के लिए कोई व्यवस्था नहीं की और मैं इतना भूखा हूं कि मैं मर सकता हूं। चूंकि वह नहीं आया, अतः मैं उसके तीनों पुत्रों को श्राप देता हूं, मरने का श्राप देता हूं। गुस्से में कहने लगे। अब ये श्राप सुनी उनकी पत्नी शिवानंद की तो रोने लगी और रो रही थी, और तब तक शिवानंद सेन वहां से आ गए, घाटी से लौट आए। उनकी पत्नी ने रोते हुए बतलाया, नित्यानंद प्रभु ने हमारे पुत्रों को श्राप दे दिया मरने का, क्योंकि उनको रहने का स्थान नहीं मिला। तो शिवानंद सेन ने कहा, तुम इसमें रोने की क्या बात है, अरे पगली, तुम व्यर्थ क्यों रो रही हो? नित्यानंद प्रभु को जो असुविधा हमारी वजह से हुई उसके लिए हमारे तीनों पुत्र मरेंगे ना, यही बोला ना। यह कहकर शिवानंद सेन नित्यानंद प्रभु के पास गए, जिन्होंने उठकर उन पर पाद प्रहार कर दिया। पाद प्रहार से अत्यधिक प्रसन्न होकर शिवानंद सेन ने तुरंत एक ग्वाले के घर में नित्यानंद प्रभु के आवास की व्यवस्था की कर दी। शिवानंद सेन ने नित्यानंद प्रभु के चरण कमल पकड़े और वह उन्हें उनके निवास स्थान पर ले गए। उन्हें कमरा देने के बाद अत्यंत प्रसन्न होकर शिवानंद सेन ने कहा, आजी मोरे भृत्य करी अंगीकार कैला, ये मन अपराध भृत्य योग्य फल दीला। हे प्रभु, शिवानंद सेन कह रहे हैं नित्यानंद प्रभु से, आज आपने मुझ, मुझे अपने सेवक के रूप में स्वीकार किया है और मेरे अपराध के लिए उचित दंड भी दिया है। हे प्रभु, आपके द्वारा दिया गया दंड आपकी अहेतु की कृपा है। तीनों लोकों में ऐसा कौन है जो आपके वास्तविक चरित्र को समझ सकता है? आपके चरण कमलों की धूल ब्रह्मा तक को प्राप्य नहीं है, फिर भी आपके चरण कमलों ने मेरे अधम शरीर का स्पर्श किया है। आज हे प्रभु, मेरा जन्म, मेरा परिवार तथा मेरे कर्म सभी सफल हो गए। आज मैंने धर्म, अर्थ, काम तथा अंततः भगवान कृष्ण की भक्ति प्राप्त की है। जब नित्यानंद प्रभु ने यह सुना तो वे अत्यधिक प्रसन्न हुए। उन्होंने उठकर अत्यंत प्रेमावेश, प्रेमवश शिवानंद का आलिंगन कर लिया। नित्यानंद प्रभु के व्यवहार से अत्यधिक प्रसन्न होकर शिवानंद सेन, Advaita acharya इत्यादि सारे वैष्णवों के लिए निवास स्थान की व्यवस्था करने में लग गए। नित्यानंद प्रभु का विपरीत स्वभाव उनकी विशेषता है। जब वे क्रुद्ध होकर किसी पर भी पाद प्रहार करते हैं तो वस्तुतः वह उसके हित में होता है। शिवानंद सेन के भांजे श्रीकांत को, श्रीकांत ने अपने आप को अपमानित अनुभव किया और जब उसके मामा नहीं थे तब उसने इस विषय पर टिप्पणी की। मेरे मामा श्री चैतन्य महाप्रभु के संगियों में से एक हैं, किंतु नित्यानंद प्रभु उन पर पाद प्रहार करके अपनी श्रेष्ठा, श्रेष्ठता दिखाना चाहते हैं। यह कहकर श्रीकांत, जो कि अभी बच्चा था, अपनी टोली छोड़कर अकेले ही चैतन्य महाप्रभु के निवास स्थान पर चला गया। जब श्रीकांत ने महाप्रभु को नमस्कार किया तो वह अपनी कमीज तथा कोट पहने था, इसलिए गोविंद ने उसे कहा, हे श्रीकांत, सर्वप्रथम अपने कपड़ों को उतार डालो। जब गोविंद श्रीकांत को सावधान कर रहा था तब महाप्रभु ने कहा, उसे तंग मत करो, श्रीकांत जो चाहे सो करने दो, क्योंकि यह वहां अत्य क्योंकि यह वह यहाँ पर अत्यंत दुखी मानसिक अवस्था में आया है। श्री चैतन्य महाप्रभु ने श्रीकांत को के स, ने श्रीकांत से समस्त वैष्णवों के विषय में पूछा और उस बालक ने सबों का नाम लेकर उनके विषय में महाप्रभु को सूचित किया। जब श्रीकांत सेन ने महाप्रभु को यह कहते सुना कि वह दुखी है तो वह समझ गए, समझ गया कि महाप्रभु सर्वज्ञ है। इसलिए उसने वैष्णवों का हाल बताया। तब उसने शिवानंद नित्यानंद प्रभु द्वारा शिवानंद सेन पर पाद प्रहार किए जाने का उल्लेख नहीं किया। इस बीच सारे भक्त आ गए और महाप्रभु से मिलने आए। श्री चैतन्य महाप्रभु ने पहले के वर्षों की तरह उन सभी का स्वागत किया, किंतु स्त्रियों ने दूर से महाप्रभु का दर्शन किया। महाप्रभु ने फिर से सारे भक्तों के लिए निवासीय कमरों का प्रबंध किया और उसके बाद जगन्नाथ जी का प्रसाद पाने के लिए सबों को बुलाया। शिवानंद सेन ने श्री चैतन्य महाप्रभु से अपने तीनों पुत्रों का परिचय कराया। चूंकि वे उनके पुत्र थे, इसलिए महाप्रभु ने इन बालकों पर अत्यधिक कृपा प्रदर्शित की। छोटे पुत्र देखी प्रभु नाम पूछीला, परमानंद दास नाम से न जानाईला। श्री चैतन्य महाप्रभु ने शिवानंद सेन के सबसे छोटे पुत्र का नाम पूछा तो शिवानंद सेन ने उसका नाम परमानंद दास बतलाया।
एक बार जब शिवानंद सेन श्री चैतन्य महाप्रभु से उनके स्थान पर मिले थे, तब महाप्रभु ने उनसे कहा था, जब तुम्हें यह पुत्र जन्मे तो इसका नाम पुरीदास रखना। तब यह पुत्र शिवानंद की पत्नी में के गर्भ में था और जब वे घर लौटे तो पुत्र उत्पन्न हुआ। महाप्रभु की आज्ञा के अनुसार बच्चे का नाम परमानंद दास रखा गया और महाप्रभु ने हंसी हंसी में उसे पुरीदास कहा। जब शिवानंद सेन ने इस बालक का परिचय श्री चैतन्य महाप्रभु से कराया, तब महाप्रभु ने उसके मुंह में अपना अंगूठा डाल दिया। शिवानंद के सेन, शिवानंद सेन के सौभाग्य रूपी सागर को कोई लांग नहीं सकता, क्योंकि महाप्रभु शिवानंद के समस्त परिवार को अपना मानते थे। तो ये भगवान की अपनी लीलाएं हैं उनके भगत भक्तों के साथ। शिवानंद जिसको नित्यानंद महाप्रभु ने अभी श्राप दिया था तुम्हारे तीनों बच्चों मर जाए, पर शिवानंद सेन को कुछ हुआ नहीं, मन में दुख नहीं हुआ जरा भी। प्रेम की ये बातें हैं। और शिवानंद सेन तो जानते हैं महाप्रभु कितना प्रेम करते हैं, तो तीनों बच्चों को ले आए और महाप्रभु ने ही उनके बच्चे का नाम पुरीदास रखा था और उसके मुंह में अपना अंगूठा भी डाला था, तो ये इन्होंने देखा है। तबे सब भक्त लैया करीला भोजन, गोविंदेर आज्ञा दिला करी आचमन। महाप्रभु ने अन्य सारे भक्तों के साथ भोजन किया और हाथ मुंह धोने के बाद गोविंद को यह आज्ञा दी। उन्होंने कहा, जब तक शिवानंद सेन की पत्नी तथा उसके पुत्र जगन्नाथपुरी में रुकेंगे, उन्हें मेरे भोजन का शेष दिया जाए। नदिया के निवासी परमेश्वर नामक एक हलवाई मोदक थे, जो श्री चैतन्य महाप्रभु के घर के समीप रहते थे। जब महाप्रभु बालक थे तब वे परमेश्वर मोदक के घर बराबर जाते थे, बारंबार जाते थे। वह हलवाई उन्हें दूध तथा मिठाई देता और महाप्रभु उन्हें खाते थे। प्रभु विषय स्नेह तारा बालक काल है ते, से वत्सर सेह आइल प्रभु रे देखी ते। परमेश्वर मोदक बाल्यकाल से ही महाप्रभु के प्रति स्नेहिल थे और वे इस वर्ष जगन्नाथपुरी महाप्रभु के दर्शनार्थ आए थे। तो इतने सारे लोग जो महाप्रभु को बचपन से जानते थे, सब लोग दर्शन करने आए हैं। अब जब ये ये तो बड़े हुए ना परमेश्वरपुरी, परमेश्वर मोदक, जैसे ये आए परमेश्वर मोदक, और ये तो बालक थे चैतन्य महाप्रभु, अब बड़े हो गए तो देखते ही क्या किया महाप्रभु ने, परमेश्वर मुई बलि दंडवत खैला, तारा देखे प्रभु प्रीते ताहारे पूछीला। उन्होंने महाप्रभु को नमस्कार करके कहा, मैं वही परमेश्वर हूँ। उन्हें देख करके महाप्रभु ने उस उनसे अत्यंत स्नेह के साथ प्रश्न पूछे।
चैतन्य महाप्रभु कहे, परमेश्वर कुशल हयो भाल हैल आईला, मुकंदेर माता आसिया से प्रभु रे कहीला। श्री चैतन्य महाप्रभु ने कहा, हे परमेश्वर, आपका मंगल हो, अच्छा हुआ कि आप यहाँ आए। तब परमेश्वर ने महाप्रभु को बतलाया कि मुकुंद की माता भी आई हुई है। मुकुंदार माता का नाम सुनकर श्री चैतन्य महाप्रभु को संकोच हुआ, किंतु परमेश्वर ने स्नेहवश, परमेश्वर के स्नेहवश उन्होंने कुछ नहीं कहा, क्योंकि सन्यासी हैं तो स्त्रियों से थोड़ा दूर रहना चाहिए, इसीलिए महाप्रभु थोड़े संकोच में थे। घनिष्ठता के कारण कभी-कभी सामान्य शिष्टाचार का उल्लंघन हो जाता है। अतएव परमेश्वर ने अपने सरल तथा स्नेहमय आचरण से वास्तव में महाप्रभु को के अंतर को सुखी बनाया, क्योंकि अब ये सन्यासी हो चुके थे तो भले बचपन के कितने भी लोग हैं उनसे थोड़ा उनको डिस्टेंस बना करके रखना चाहिए, तो इसीलिए महाप्रभु सबसे बात नहीं कर रहे थे। सारे भक्तों को भगवान ने पूर्ववत लिया और गुंडीचा मंदिर का मार्जन करवाया और रथ यात्रा के रथ के समक्ष वैसे ही नृत्य किया जैसे पहले करते थे हर साल की तरह। और चतुर्मास इस प्रकार से हर साल की तरह बीता। भक्तों ने चार महीने रुक करके उस चतुर्मास में सभी प्रकार के उत्सव मनाए। मालिनी इत्यादि पत्नियों ने श्री चैतन्य महाप्रभु को भोजन के लिए निमंत्रण दिया और भक्तगण अपने साथ बंगाल से नाना प्रकार के बंगाली भोजन लेकर के आए और जो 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 चैतन्य महाप्रभु को पसंद था सारे भोजन वो लेकर के आए थे। उन्होंने अपने घरों में विविध अन्न तथा तरकारियां भी पकाई और उन्हें महाप्रभु को दिया। दिने नाना क्रीड़ा करे लया भक्त गण, रात्रे कृष्ण विच्छेदे प्रभु करे न रोदन। दिन में श्री चैतन्य महाप्रभु अपने भक्तों के साथ विविध कार्यों में लगे रहते, किंतु फिर वही रात्रि जब हो जाता तो भगवान कृष्ण की याद आने लगती और रात्रि कृष्ण और रात्रि में कृष्ण के महान विरह का अनुभव करते हुए आंसू बहाते। एई मत नाना लीलाय चतुर्मास गेल, गौड़ देश याइते तभे भक्त आज्ञा दील। इस तरह महाप्रभु ने नाना प्रकार की लीलाओं में वर्षा ऋतु के चार मास व्यतीत किए और तब बंगाली भक्तों को अपने अपने घर लौट जाने की आज्ञा दी। तो ये हर साल इनका होता था, चार महीने चतुर्मास इस प्रकार से वो लोग चैतन्य महाप्रभु के साथ बिताते थे।
सब भक्त करें महाप्रभुर निमंत्रण, सर्व भक्ते कहें प्रभु मधुर वचन। बंगाल के सारे भक्त श्री चैतन्य महाप्रभु को नियमित रूप से भोजन के लिए आमंत्रित करते थे और महाप्रभु उनसे अत्यंत मधुर शब्द में कहते। महाप्रभु ने कहा, तुम सब लोग प्रतिवर्ष मुझे मिलने आते रहते हो, यहाँ आने तथा लौटने में तुम लोगों को अवश्य भारी कष्ट होता होगा। तोमा सबार दुख जानी चाही निषेधीते, तोमार सबार संग सुखे लोभ बड़े चीते। महाप्रभु एकदम प्रेम से कह रहे हैं कि आप लोग हर साल आते हो मेरे से मिलने, कितना कष्ट लेते हो, मैं सब जानता हूँ। मैं तो आप लोगों को कितनी बार मना करता हूँ कि आप लोग मत आइए, इतना कष्ट मत लीजिए, लेकिन आपकी मेरे से, आपको इतना मुझसे प्रेम है और आप उस प्रेम से खींचे हुए मुझसे मिलने आते हो। और मैं आपको सच बता रहा हूँ, आप लोगों की संगति इतनी अच्छी लगती है, इतनी अच्छी लगती है कि जब चार महीने बीतते हैं और आप लोग जाते हो तो, तो मुझे अच्छा नहीं लगता। किसी के कोई लोग आते हैं ना तो लगता है कब जाएंगे, कब जाएंगे, कब जाएंगे। कोई लोग आते हैं तो है निकलेंगे तो अब लगता है कि अरे क्यों जा रहे हो, <laughs> प्राण निकल जाएंगे, ऐसा होता है ना। तो यहाँ पर वही बात हो रही है कि तुम लोगों की संगति करने की मेरी इच्छा बढ़ती ही जाती है। नित्यानंद आज्ञा दिलु गौड़ते रहते, आज्ञा लांगी आईला की पारे बलिते। कह रहे मैं ये नित्यानंद को बोलता हूं मत आओ मेरे पास, बंगाल में रहो। मेरी आज्ञा को लांग करके नित्यानंद आ जाते हैं और आ करके इतना प्रेम आप लोग देते हो चार महीने तक, तो मुझे लगता है आप क्यों जा रहे हो। और Advaita acharya, अद्वैत आइले आचार्य गोसाई, मोरे कृपा करी, प्रेम ऋणे बद्ध आमी, शुधिते न पारी। ये Advaita acharya ये हर साल आते हैं। ये ऐसा मुझे इन्होंने अपनी प्रेम में बांध करके रखा है, ऐसी अहेतु की कृपा मुझ पर ये करते हैं। मैं इनके प्रेम ऋण में बंध गया हूं। मैं उनके स्नेहिल व्यवहार के लिए ऋणी हूं। मेरे लिए इस ऋण से उऋण हो पाना कठिन है। मोर लागी स्त्री पुत्र गृहादि छड़िया, नाना दुर्गम पथ लंगी ऐसे न धाया। ये सारे भक्त मेरे लिए आते हैं। कुछ लोग अपने परिवारों को छोड़ करके आते हैं।
और यहाँ मुझसे मिलने के लिए ऐसे ऐसे दुर्गम रास्ताओं, रास्तों से आप लोग आते हो, मैं कैसे आप लोग के प्रेम को चुकाऊंगा। आमी एई नीला चले रहिए वसिया, परिश्रम नाही मोरा तोमा सबार लगिया। मुझको कोई थकावट या कष्ट नहीं होता, मैं तो यहाँ नीलाचल में ही रहता हूँ, मैं कहीं भी नहीं जाता। यह तो तुम सबों की कृपा है, फिर भी आप लोग मुझसे इतना प्रेम करते हो और इतनी दूर से आते हो मेरे लिए। सन्यासी मनुषी मोर नहीं कोन धन, की दिया तुम्हारा ऋण करी मुशोधन। मैं संन्यासी हूं और मेरे पास धन नहीं है, भला तुमने मुझ पर जो कृपा दिखलाई है उसका ऋण मैं कैसे चुका सकता हूं। देह मात्र धन तो माए कैलु समर्पण, ताहा विकाइया हावी वेचिते तोमार मन। मेरे पास केवल ये शरीर है। महाप्रभु कह रहे हैं, <laughs> कितना महाप्रभु इतने प्यारे हैं, भक्तों से कह रहे हैं इतना प्रेम तुम मुझे देते हो, मैं संन्यासी हूं, मेरे पास धन भी नहीं है कि मैं तुम्हें उस प्रेम के बदले कुछ दे सकूं। मेरा ये शरीर है बस, और ये शरीर मैं तुम्हें समर्पित करता हूं। भगवान कह रहे हैं, भगवान अपने भक्तों को कह रहे हैं मैं अपना शरीर तुम्हें समर्पित करता हूं, तो इसे कहीं भी तुम इस शरीर को कहीं भी बेच सकते हो तुम, यह तुम्हारी संपत्ति है। देखो ये प्रेम की बातें हैं, भगवान प्रेम में बिक जाते हैं। भगवान को ऋणी करना है ना, प्रेम दो उनको। <laughs> हो प्रभुर वचने सवार द्रवीभूत माना, अझोर नयने सबे करे न क्रंदन। जब सारे भक्तों ने श्री चैतन्य महाप्रभु के इन मधुर वचनों को सुना तो सबका मन द्रवीभूत होने लगा, सबके हृदय द्रवित हो उठे और लगातार नैनों से अश्रुधारा बहने लगी, प्रेम। और भगवान क्या करते हैं, प्रभु सबार गला धरी करे न रोदन। भगवान भी भक्त रो रहे हैं प्यार से, अब जाने का समय है ना, विदाई का समय है, भक्त रो रहे हैं, भगवान से रहा नहीं जा रहा है। भगवान इतनी सारी बातें बोलने के बाद सबको गले लग लग के रो रहे हैं, जोर जोर से रो रहे हैं।
कांदीते कांदीते सबाई कैला आलिंगन। अपने भक्तों को पकड़कर महाप्रभु ने सबों को आलिंगन किया और स्वयं रोने लगे। सबाई रहीला के ह चलिते नरीला, आराधीन पांच सात एई मते गेला। उन्हें न छोड़ पाने के कारण वे सभी वहीं रहे और इस तरह पांच सात दिन और बीत गए। अब किसी को जाने का मन नहीं कर रहा है, महाप्रभु को रुला के कैसे जाएंगे, और रुक गए, पांच सात दिन और रुक जाते हैं। <laughs> ओहो। अद्वैत प्रभु तथा अद्वैत प्रभु तथा नित्यानंद प्रभु ने महाप्रभु के चरण कमलों में ये शब्द निवेदित किए, आपके दिव्य गुणों के कारण सारा जगत सहज रूप से आपके प्रति कृतज्ञ है। फिर भी आप अपने मधुर वचनों से अपने भक्तों को फिर से बांध लेते हैं। ऐसी अवस्था में कोई कहाँ जा सकता है। तब चैतन्य महाप्रभु ने सबको शांत किया और हर एक को फिर विदा किया। हम लोग यहाँ पर इसको रोकते हैं क्योंकि अब ललिता सहस्त्रनाम अर्चना की क्लास शुरू होने वाली है। आप लोग के कमेंट्स देख करके एक दो मिनट में एंड करती हूँ, ठीक है, <laughs> क्योंकि तुरंत शुरू होने वाली क्लास। चलिए, आदित्य लिखते हैं, भज ललते ललते वही काम आएंगी माँ, इसमें भजन कितना सुंदर लगा, बहुत सुंदर है, सही बात है। माँ कभी कभी माँ क्या आत्मा जब तप कर सकती है, ये शरीर को भी आत्मा, पहले अपना माइक म्यूट कर लेना, किसकी तुम्हें माइक में बहुत आवाज आ रही है, डिस्टर्ब हो रहा है मुझे। ये शरीर भी आत्मा है, मन भी आत्मा है, चित्त भी आत्मा है, समझ में आया ना? तो अपने मन से, चित्त से, अपने शरीर से तपस्या कर सकते हो और वहां से घुसते घुसते अपने चेतन आत्मा में जा सकते हो। तो चेतन आत्मा अलग कुछ नहीं करती, वो बैठी रहती है, ठीक है, जिसको जो चेतना जो है वो करवाती है माँ। और ये सब समझ में आएगा, छठवें चैप्टर तक समझ में आएगा गीता के क्लास में। माँ कभी कभी बहुत भाव उठता है या कृष्ण के लिए और आंसू गिरते हैं, और कभी कभी कुछ भाव नहीं उठता, ऐसा क्यों? ये नॉर्मल है। हमारे कभी कभी पुराने जो जो चित्त में जो संस्कार है वो उठाते हैं तो सूखा हो जाता है। जैसे बारिश, चार महीने बारिश आती है, बाकी आठ महीने बारिश नहीं आती, तो ये नॉर्मल है, ठीक है ना। माँ ऐसा लगता है कि मॉर्निंग में आठ बजे और नाइट में साढ़े नौ नौ प्रेमानंद की लहरें आती हैं जो जो हमें स्नान करा के जाती हैं, प्रेम ही प्रेम में डूब जाते हैं जब भी आप गाती हैं या हमें कथा सुनाती है। वंडरफुल, डूबे रहिए ऐसे ही। माँ श्री कृष्ण को की आठ पटरानी थी, हमें तो बस रुक्मणी जी सत्यभामा जामवती का पता है, और सुबह आपने भूदेवी बताई, नेक्स्ट चार और कौन है, और भी हैं। जब कभी हम कृष्ण की कथा सुनेंगे भागवत में तो सब सुनेंगे आप लोग, ठीक है। आज ही मन में भाव आ रहा था कि vrindavan जाने का। माँ कई बार बड़ी तड़प हो जाती है, घर में अक्सर ही मुझसे बोला जाता है चलो vrindavan छोड़ <laughs> छोड़ा है, हाँ जाया करो तुम लोग तो बहुत लकी हो। हाँ चलिए, स्मिता माँ रामायण में वर्दिक शंभु, रामायण कभी पढ़ेंगे तब उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन अगर राम जी ने कुछ किया है तो राम जी ने सही किया है, ठीक है ना। ऐसे मान करके हमको चलना चाहिए। और अगर राम जी ने किसी का वध भी किया है तो राम जी ने उसको मुक्ति ही दी है। अगर किसी का वध, राम जी सब, राम जी अगर वध कर रहे हैं ना, तो उस व्यक्ति, हमें लगता है कि एक, एक लीला पढ़कर लगता है ये व्यक्ति सही है, लेकिन उस व्यक्ति के अंतः मन में क्या चलता है वो राम जी ही जानते हैं। समझ में आया ना? तो, तो अंतः मन अगर साफ नहीं है और कोई तपस्या कर रहा है बहुत राज हड़पने के लिए, ये करने के लिए, राम जी अच्छे से जानते हैं। राम जी का जन्म ही हुआ था, अवतार ही हुआ था भक्तों की रक्षा के लिए। तो अगर राम जी ने किसी का वध किया है, भले वो कितना भक्त दिखाई दे, लेकिन अंदर में उसकी अगर थिंकिंग ठीक नहीं है तो राम जी का काम सही है, ठीक है। फिर भी कभी जब रामायण अगर, अगर भगवान ने चाही कभी खोलेंगे, इन लीलाओं को पढ़ेंगे तो डीप में समझ में आएगा। केवल एक प्रसंग मात्र से हम नहीं जज कर सकते कोई भी चीज। माँ मैंने ललिता सहस्त्रनाम के तीस पार्ट या संकल्प था, अभी पंद्रह दिन हुए हैं, ये कंप्लीट होने के बाद नाइन्टी फाइव पार्ट और करूंगी तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा। वंडरफुल, लिख देना बुक उसमें फॉर्म में। सिक्सटी वन से एक सौ बीस श्लोक मैं पढ़ना चाहती हूँ, ठीक है। अगली बार आप गौरव को प्रियंका याद दिला देना, गौरव आपका नाम ले लेंगे, या ग्रुप में जब होगा तो। अच्छा, अभी अभी वाले में आप पार्टिसिपेट करेंगे तो आप पढ़ लेना। जय गुरु माँ, I only get that loving bhav when I do kirtan, in other times the bhav is too hard to find माँ, your bhav is very beautiful माँ। So Sai, do the kirtan always. What else you want to do? Keep doing kirtan. <laughs> That's it. स्मरण, श्रवण, कीर्तन, स्मरण, यही तो करना है। तो भाव अगर कीर्तन में आता है तो कीर्तन करो, ठीक है। One can understand the Shambhuk killing leela video, leela in this video. Wonderful. माँ मुझे आपको सुनना बहुत अच्छा लगता है, पर मैं सुनते सुनते अचानक नींद आ जाती है और मैं सो जाती हूँ। कोई बात नहीं है, नींद आती है मतलब तुमको आराम मिला है मन को, कोई बात नहीं, ये नॉर्मल है। <laughs> पार्वती जी भी कथा सुनते सुनते सो जाती थी कई बार, ये नॉर्मल है, ठीक है। तुम्हें आराम मिला इसलिए नींद आ रही है। चलिए माँ, आराम या बोर, मन को शांति मिलेगी तो ही नींद आएगी, समझ में आया ना। अगर मन को शांति नहीं मिली नींद नहीं आने वाली है। <laughs> और कथा के समय निद्रा देवी आई जाती है। <laughs> मेरे यहाँ कई लोग आए थे कंप्लेंट करते हुए, अरे हमें नींद नहीं आती, तो मेरा एक ही उनका सोल्यूशन है, माला पकड़ो, जपना शुरू करो, पहले माला के दस मंत्र में ही तुम सो जाओगे। समझ में आया? ठीक है, चलिए। <laughs> हाँ, डोंट वरी, नींद आ गई तो आ गई, भगवान का नाम सुनते सुनते सो गए, है ना। चलिए, Shri Vidya class now, yes Shri Vidya class now. जय श्री कृष्णा, हरि बोल, and we meet in Archana. जिसको आना है आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं।
हरि बोल।
हरि बोल।
हरि बोल।
हरि बोल। Thank you.
हरि बोल राधे राधे।
हरि।